Hello, welcome to this lecture. आज हम करने वाले हैं एक प्रैक्टिकल सेशन जो कि रहेगा आपके पास word प्रोसेसिंग पे। और word प्रोसेसिंग के मैंने आपको दो टूल्स बताए थे। पहला टूल था आपके पास Microsoft Word और दूसरा टूल था आपके पास लिब्रे ऑफिस राइटर। तो मैं एक एक करके इन दोनों के जो आपके पास फीचर्स हैं उनको आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो ये आपके पास है Microsoft Word 2007, लेटेस्ट वर्जन जो है आपके पास 2010 है और मोर और लेस जो है एक जैसा दिखते हैं आपस में। तो मैं जो इसके फीचर्स है वो मैं आपको बताना शुरू करूंगा एक एक करके, और आपने इसको प्रैक्टिकली अपने घर पे करके देखना है जो भी आपके पास माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस सूट रहेगा। तो शुरुआत करूंगा मैं, थोड़ा सा मैं इस विंडो को जूम कर देता हूँ, तो जूम से शुरू करते हैं। तो ये आपके पास जो लेआउट है ये आपके पास है Microsoft Word का। तो मैं आपको इसके कंपोनेंट बताना शुरू करता हूँ। सबसे पहले ये टॉप पे आपके पास है जिस पे लिखा आ रहा है डॉक्यूमेंट वन। ये डॉक्यूमेंट वन आपके पास एक्चुअली में क्या है, ये आपके पास डॉक्यूमेंट का नाम है, यानी कि उसका टाइटल है, इसीलिए इस वाले बार को हम कहते हैं टाइटल बार। तो जिस पे आपका डॉक्यूमेंट वन Microsoft Word लिख के आ रहा है इसको हम टाइटल बार बोलते हैं। उसके साथ ये जो आपके पास बटन दिख रहा है इसको हम कहते हैं ऑफिस बटन। तो ऑफिस बटन को जब आप क्लिक करते हो तो यहाँ से आपके पास ऑप्शन आता है फाइल्स को सेव करने का। ओके, इसके साथ जो ये छोटा सा आप देख रहे हो, ये जो छोटा सा मेनू देख रहे हो जिसमें छोटे छोटे आपके पास बटन बने हुए हैं, इसको हम कहते हैं क्विक एक्सेस टूल बार। और इस क्विक एक्सेस टूल बार पे आप ये जो आपके पास ऑप्शंस है इनको आप यहाँ से इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हो इसके साथ छोटे से बटन पे क्लिक करके। तो यहाँ पे आपके पास क्या क्या ऑप्शन रहते हैं, आपके पास ऑप्शन रहते हैं न्यू, ओपन, जिस जिस पे चेक दिख रहा है आपको वो ऑलरेडी यहाँ पे अनेबल्ड है। तो जैसे सेव यहाँ पे अनेबल है, प्रिंट प्रीव्यू आपके पास है, अंडू और रीडू यहाँ पे आपके पास है। तो आप चाहो तो यहीं से ही आप क्या कर सकते हो, आप यहाँ पे और चीज़ें जो है वो ऐड कर सकते हो। फॉर एग्जांपल जैसे मान लो अगर मैं ईमेल ऐड करना चाहता हूँ तो मैं ईमेल पे क्लिक कर सकता हूँ और वहाँ पे एक छोटा सा क्विक एक्सेस बार जो है वहाँ पे बन जाएगा। तो ये आपके पास है क्विक एक्सेस बार। उसके ठीक नीचे आप देख सकते हो जिस पे लिखा है होम, इंसर्ट, पेज लेआउट, ये सारे टैब्स हैं। और ये जो टैब्स हैं ये इस पूरे के पूरे टूल बार पे जिसको हम रिबन कहते हैं, ये रिबन के ऊपर जो है एक्चुअली में बनाए गए हैं। अगर आप इस टैब के ऊपर आप राइट क्लिक करते हो इस तरीके से तो आपको लिखा आएगा, देखो लिखा आता है मिनिमाइज the ribbon. तो अगर मैं मिनिमाइज़ करता हूँ तो आप देखोगे कि रिबन को आपने पूरा का पूरा मिनिमाइज़ कर दिया है और आपके पास सिर्फ टैब रह गए हैं। तो अगर आप बाई चांस कभी आपने Microsoft Word खोला और आपको इस तरीके से दिख रहा है और आपको मेन्यू नहीं दिख रही है तो आपको पता लग जाएगा कि एक्चुअली में जो रिबन है वो वो है मिनिमाइज़ कर दिया गया है। तो ये आपके पास ऑप्शन है। तो आज मैं आपको कौन सा करवाने वाला हूँ, आज मैं आपको ये होम वाला करवाने वाला हूँ और इस होम को हम कैसे यूटिलाइज़ करते हैं उसके बारे में मैं आपको बताऊँगा। उसके बाद ये आपके पास सेंट्रल एरिया है, इस सेंट्रल एरिया में आप टाइप करते हैं और टाइप कर सकते हैं आप जैसा भी आपने करना है। तो जैसे मानते हैं ये मैंने कुछ लिखा हुआ है। अब जितने भी ऑप्शन मैं आपको बताऊंगा ये सारे के सारे ऑप्शन जो हैं ये किस चीज़ से रिलेटेड है, ये आपके जो भी चीज़ आप लिखने वाले हो ये उसी से रिलेटेड है। तो एक एक करके मैं आपको उनको बताना चाहता हूँ। अगर आप देखोगे ये जो टूल बार है ये छोटे छोटे बॉक्सेस में बनाया हुआ है। यहाँ पे ये जो बॉक्स आपको दिख रहा है यहाँ पे ये बॉक्स जो है इसको हम कहते हैं ग्रुप। और आप देखोगे कि एक ये ग्रुप यहाँ पे बना हुआ है और एक ग्रुप यहाँ पे बना हुआ है जिसपे ग्रुप का नाम जो है बॉटम में लिखा है। तो ये ग्रुप है आपके पास Clipboard, ये वाला ग्रुप है आपके पास फॉन्ट, और ये आपके पास है पैराग्राफ, और ये आपके पास है स्टाइल, और लास्ट में आपके पास है एडिटिंग। तो ये आपके ग्रुप्स हैं और हम एक एक करके इन सारे ग्रुप्स को स्टडी करेंगे। तो शुरुआत में आपको करूँगा इस Clipboard से, और Clipboard में आपके पास जो ऑप्शन रहते हैं वो रहते हैं कट, कॉपी और पेस्ट। तो कट, कॉपी और पेस्ट कैसे परफॉर्म करते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। जो भी चीज़ आप यहाँ पे टाइप करने वाले हो उनको आप दो तरीके से सिलेक्ट करते हो। एक तरीका है माउस से। तो माउस से सिलेक्ट करने का तरीका है कि आप ड्रैग करेंगे क्लिक करके तो वो चीज़ सिलेक्ट हो जाती है। तो ये जो हाईलाइट कर रहे हैं ये सिलेक्टेड पोर्शन है। दूसरा तरीका है कि आप प्रेस कर सकते हैं शिफ्ट और एरो, और शिफ्ट और एरो की मदद से भी आप चीज़ों को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो जो भी आप ऑपरेशन लगाने वाले हो वो लगाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ता है, चीज़ों को सिलेक्ट करना पड़ता है। तो मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ इस तरीके से। तो आप देखोगे कि ये पूरी पूरी लाइन जो है मैंने सेलेक्ट कर ली है। तो मैं मेरे जो ऑप्शन है कट और कॉपी के वो आपके पास आ जाएंगे। तो जैसे मैं करता हूँ कॉपी, तो जो चीज़ मैंने सेलेक्ट की है वो कॉपी हो जाएगी कहाँ पे, वो कॉपी हो जाएगी इस जगह पे जिसको हम कहते हैं Clipboard. तो ये जो Clipboard है यहाँ पे जो भी कॉपी किया हुआ कंटेंट है वो रहता है। तो जब अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो वो चीज़ जो है वहाँ पे पेस्ट कर दी जाएगी। तो आपने ध्यान रखना है कि कॉपी करने के बाद जब तक आप पेस्ट नहीं करोगे तब तक आपका कंटेंट जो है वो वहाँ पे लगाया नहीं जाएगा। दूसरा तरीका है कि आप ये चीज़ राइट क्लिक से भी कर सकते हो। राइट क्लिक में भी ये चीज़ आपके पास आती है तो पेस्ट वहाँ पे भी आपको दिखेगा। और जहाँ पे आप अपने माउस के कर्सर को ले जाओगे वहीं पे आपका जो पेस्ट है वो परफॉर्म किया जाएगा। तो जैसे मैंने माउस का कर्सर वहाँ पे ब्लिंक कर रहा है जहाँ पे मैं राइट क्लिक करूँगा पेस्ट, तो आपका जो पेस्ट है वहाँ पे किया जाएगा, जो भी कंटेंट आपने पेस्ट करना है। सिमिलरली आप क्या कर सकते हो, आप किसी पोर्शन को सिलेक्ट करके आप उसको कट कर सकते हो। कट करने से वो आपके मेन डॉक्यूमेंट से हटा दिया जाएगा, फिर आप उसको कहीं पे भी पेस्ट कर सकते हो इस तरीके से। तो कट आपके पास बड़ा इंपॉर्टेंट रहता है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपने इनके शॉर्टकट्स ज़रूर याद रखने हैं। तो कट का जो शॉर्टकट रहता है वो आपके पास रहता है कंट्रोल प्लस एक्स। तो कंट्रोल प्लस एक्स से आपके पास जैसे कि यहाँ पे शॉर्टकट भी आएगा आपके पास कंट्रोल प्लस एक्स, कॉपी का आपके पास शॉर्टकट रहेगा कंट्रोल प्लस सी, और पेस्ट का आपके पास रहेगा कंट्रोल प्लस we. तो ये आपके पास रहते हैं कट कॉपी पेस्ट के ऑप्शंस।
तो ये आपके पास Clipboard का सेक्शन था। फॉर्मेट पेंटर क्या होता है ये मैं आपको जैसे फॉर्मेटिंग के बाद बताऊंगा, तो उसके बाद मैं आपको क्लियर करूंगा कि फॉर्मेट पेंटर क्या करता है। तो सेकंड जो सबसे इंपॉर्टेंट आपके पास ग्रुप है वो है ये वाला, फॉन्ट वाला। तो फॉन्ट का मतलब होता है आपका जो भी आपने टेक्स्ट लिखा है उसकी अपीयरेंस कैसी है, वो दिखता कैसा है। तो अगेन अभी आप देखोगे, let us select something, मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ पोर्शन को, और आप देखोगे ये सबसे पहले आपके पास फॉन्ट है और आप और जो आपने टाइप किया उसकी आप फेस को चेंज कर सकते हो। तो जैसे मान लो मैं चेंज करता हूँ समथिंग, और आप देखोगे जैसे जैसे मैं माउस को मूव कर रहा हूँ तो राइट साइड में वो ऑप्शन जो आपको दिख रहा है कि वो कैसे दिखेगा आपके पास। तो जैसे मान लो मैं अल्जीरियन यूज़ करता हूँ तो ये आपके पास जो है आपके पास फॉन्ट की शेप जो है वो बन जाएगी। सेकंड आपके पास रहता है फॉन्ट का साइज़, और फॉन्ट का साइज़ डिसाइड करता है कि फॉन्ट कितना बड़ा और कितना छोटा रहेगा। रिमेंबर स्टैंडर्ड साइज़ जो है 11 होता है जब भी आप डॉक्यूमेंट बनाते हो तो 11 को आपने फॉलो करना है। अगर आपको उससे बड़ा चाहिए तो इस ड्रॉप डाउन से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। ड्रॉप डाउन में जो मैक्सिमम है वो आपके पास 72 है। आ, अगर आप टाइप करने लग जाओ तो टाइप करके आप इसको काफ़ी बड़ा भी बना सकते हो। वैसे मैं रिकमेंड नहीं करता कि आप इसको बड़ा बनाओ, क्योंकि जो आपके पास सिस्टम में दिया गया है वही आपको फॉलो करने चाहिए। इसके बाद आपके पास दो बटन और है जो कि हैं इंक्रीज फॉन्ट और डिक्रीज फॉन्ट या ग्रो फॉन्ट। तो let us use this. तो जब आप क्लिक करते हैं तो आप देखोगे धीरे धीरे आपके जो उसके साइज़ हैं टेक्स्ट का उसको घटाया या बढ़ाया जा सकता है इस तरीके से। तो ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट फीचर है ताकि आप देख के बता सको कि कितना बड़ा फॉन्ट जो है आपने यूटिलाइज़ करना है। इसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट बटन है, इसको हम कहते हैं क्लियर फॉर्मेटिंग। क्लियर फॉर्मेटिंग का मतलब है आपने जो भी फॉर्मेट अपने टेक्स्ट पे लगाया है उसको आप हटा सकते हो ताकि वो डिफ़ॉल्ट फॉर्मेट पे आ जाए। तो जैसे मैं क्लिक करूंगा तो आप देखोगे ये बैक टू नॉर्मल हो जाएगा, जो भी अपने इसमें स्पेशल Fonts वगैरह लगाए थे सारे हटा दिए जाएंगे। तो बहुत यूज़फुल होता है, कई बार आपने कहीं से कॉपी किया हो टेक्स्ट तो वहाँ से हटाने के काम आ जाएगा उसके टेक्स्ट को। उसके बाद आपके पास तीन इंपॉर्टेंट फीचर है, बोल्ड, इटैलिक और अंडरलाइन। तो बोल्ड से आपका फॉन्ट जो है थिक हो जाता है, इटैलिक से थोड़ा सा तिरछा हो जाता है, अंडरलाइन से उसमें अंडरलाइन आ जाती है। और आप इन तीनों को एक साथ भी कर सकते हो या इंडिविजुअल कर सकते हो, तो जैसा आपको अच्छा लगे आप उसको यूटिलाइज कर सकते हो। उसके अलावा आपके पास है जिसको हम कहते हैं स्ट्राइक थ्रू। तो स्ट्राइक थ्रू क्या करता है, आपके टेक्स्ट के ऊपर एक लाइन डाल देता है बीच में। अब आप सोचोगे इसकी क्या यूज़ यूज़ है। वेल, इसके काफ़ी यूज़ है। फॉर एग्जांपल आप लिख सकते हो the price of today's lecture lecture is hundred rupees, one fifty rupees. तो मैं आपको थोड़ा सा इसको एडिट करके दिखाता हूँ। पहले मैं इस स्ट्राइक थ्रू को हटा देता हूँ एक बार, लाइक this. तो मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, एक प्रमोशन बना सकता हूँ लाइक this.
ऐसे। तो आप देख सकते हो प्रमोशन बन गई है कि आज के लेक्चर का प्राइस जो है डेढ़ सौ रुपये से काट के अब सौ रुपये कर दिया गया है। तो प्रमोशन में हम इसको यूटिलाइज़ करते हैं। इसके बाद आपके पास ऑप्शन है सबस्क्रिप्ट और सुपरस्क्रिप्ट का। तो सबस्क्रिप्ट और सुपरस्क्रिप्ट मैं आपको यहाँ पे बना के बताता हूँ ताकि आपको आइडिया लगे। तो let us write H two O. तो आप देखोगे सबसे पहले मैंने टाइप किया है, उसके बाद मैंने इस टू को सिलेक्ट किया है इस तरीके से, और फिर मैं जाऊँगा सबस्क्रिप्ट में। तो आप देखोगे अब आपके पास जो है टू जो है मेन लाइन से थोड़ा सा नीचे की तरफ जो खिसका दिया गया है। तो ऐसे टेक्स्ट को हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं सबस्क्रिप्टेड टेक्स्ट। तो इस तरीके से आप सबस्क्रिप्ट्स को लिख सकते हैं। वैसे मैं लिख सकता हूँ X square plus Y square is equal to Z square. तो ऑफकोर्स अभी स्क्वायर दिख नहीं रहा है, तो मैं अगर इस टू को सिलेक्ट करूँ इस तरीके से और क्लिक करूँ सुपरस्क्रिप्ट, तो आप देख सकते हो कि वो जो टू है वो लाइन से ऊपर चला गया है इस तरीके से। तो जब आप इसको सिलेक्ट करते हो टेक्स्ट को और फिर आप क्लिक करते हो सुपरस्क्रिप्ट को, तो आपका जो टेक्स्ट है वो लाइन से ऊपर चला जाता है। तो ये इस तरीके से आपका सबस्क्रिप्ट और सुपरस्क्रिप्ट जो है वो वर्क करता है। किसी भी टाइम अगर आपको लगे कि ये मुझसे गलती हो गई है, ये अगर आप टाइप करने की कोशिश करते हो लाइक this, है ना, तो आप इसको हटा सकते हो। कैसे, जस्ट आपको सिलेक्ट करना है उस पोर्शन को इस तरीके से और आपको यहाँ से सबस्क्रिप्ट को ऑफ कर देना है, तो आप इस तरीके से उसकी सबस्क्रिप्ट को हटा सकते हो। तो very simple and very easy. और आपके पास लास्ट में आपके पास है केसेस, जिसको हम टाइटल केस कहते हैं। मैं इसको लिखवाता हूँ। फॉर एग्जांपल जैसे मैं लिखता हूँ, दोबारा से लिखता हूँ जय हिंद, थोड़ा सा फॉन्ट में इसको बड़ा कर देता हूँ। तो आपके पास जो ये टेक्स्ट वाला बटन है, इसमें आप दो तीन चीज़ें कर सकते हो। सबसे पहले पास है सेंटेंस केस, जो कि नॉर्मल केस है आपका। इसमें जब भी आप इसको चूज़ करोगे तो सेंटेंस का फर्स्ट लेटर जो है उसको हम अपर केस में कन्वर्ट कर देते हैं। तो जे देख सकते हो ये अपर केस हो गया है। अगर आप लोअर केस पे क्लिक करते हो तो सारा का सारा टेक्स्ट जो लोअर केस में कन्वर्ट यानी कि स्मॉल लेटर्स में कन्वर्ट कर दिया जाता है। अपर केस में सारे सारे आपके पास जो लेटर्स हैं वो कैपिटल कर दिए जाते हैं। कैपिटलाइज ईच वर्ड में हर वर्ड का पहला लेटर जो है कैपिटल कर दिया जाएगा और टॉगल केस में जो भी केस है उसको उल्टा कर दिया जाएगा। तो जो स्मॉल थे उनको कैपिटल कर देंगे और कैपिटल वालों को स्मॉल कर देंगे। तो ये बड़ा यूज़फुल रहता है अगर आपने टेक्स्ट को डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेट्स में कन्वर्ट करना हो। उसके बाद आपके पास लास्ट में आपके पास है कलर। तो आप यहाँ से चूज़ कर सकते हो टेक्स्ट का कलर या फिर ड्रॉप डाउन में से चूज़ कर सकते हो टेक्स्ट का कलर जो आपको अच्छा लगता है। और आपके पास बैकग्राउंड कलर है और बैकग्राउंड कलर में आप चूज़ कर सकते हो कि टेक्स्ट का बैकग्राउंड का कलर क्या होना चाहिए। तो ये बेसिकली आपके कंक्लूड करते हैं Clipboard और फॉन्ट सेक्शन को। तो मैं चाहता हूँ कि आज के दिन इन्हीं दो पोर्शन को कवर किया जाए। नेक्स्ट स्टेज में मैं आपको करवाऊंगा पैराग्राफ फॉर्मेटिंग और स्टाइल्स, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग भी है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि इसको मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपको कंप्लीट कराऊं। ये जो मैंने आपको दो बताए ग्रुप्स बताए आपने इसको घर में प्रैक्टिस करनी है और आपने देखना है कि ये जो डॉक्यूमेंट्स के ऑप्शन हैं इनको हम कैसे यूटिलाइज़ करते हैं। तो होपफुली आपको कुछ ना कुछ इसमें से लेक्चर में से मिला होगा। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है इससे रिलेटेड तो काइंडली कमेंट सेक्शन पे कमेंट कीजिए। Thank you.